क्या आप भी कच्चा प्यास खाते हैं? अगर नहीं खाते हैं, तो आज के बाद जरूर खाएंगे। प्यास काटते वक्त आपकी आँखों से आसू तो आते होंगे, लेकिन इसको खाने के फायदे भी बहुत हैं। डाइजेशन में मददगार कच्चा प्यास डाइजेशन में काफी मदद करता है। कच्चे प्यास में फाइबर की मात्रा जाधा पाई जाती है, जिससे आपकी पेट के अंदर का चिपका हुआ खाना भी पूरी तरह डाइजेस्ट हो जाता है। कच्चे प्यास को खाने से पेट की सफाई हो जाती है जिससे कब्स दूर होता है जो लोग सुबा एक बार में फ्रेश नहीं हो पाते उन्हें रात में खाने के साथ कच्चे प्यास का सालिट खाना चाहिए ये नोसका कब्स को दूर करने में काफी लाबदायक साबित होता है ब्लीडिंग की समस्या से छुटकारा अक्सर गर्मियों में लोगों को गरम हवा यानि लू का सामना करना पढ़ता है और यही कारण बन जाता है नाक से खून आने का जिसे आम भाशा में नकसीर फूटना भी कहते है गर्मियों में आपको ये ध्यान रटना चाहिए कि आप हर दिन अच्छे से कच्छा प्यास खाएं जिससे ना तो आपको लू लगेगी और ना ही आपकी नकसीर फूटेगी यही नहीं अगर आपके दातों से भी खून निकलता है तो आप कच्छे प्यास को गरम करके अपने दातों के नीचे तीन से चार मिनट दबा के रखी इससे आपको जल्दी फरक लगेगा गले की खराश मिटाएं अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिनका गला अकसर खराब रहता है या फिर सर्दी जुकाम खासी से आप परिशान रहते हैं तो जान लीजे ये आसान सा नुसका आपको कच्छे प्यास का रस निकालना होगा इस रस को आप शहद में मिलाकर दिन में दो भार लें और लगातार एक हफ़ते तक ही इससे ना ही आपके गले में खराश रहेगी और साथ ही सर्दी जुकाम से भी छुटकारा मिलेगा कैंसर सेल्स को रोके कच्छे प्यास में सेल्फर की मातरा काफी अधिक होती है ये कैंसर सेल्स बढ़ने नहीं देता कैंसर प्यास को प्यास खाने से उसके ट्रीटमें में बहुत मदद मिलती है अगर आप शुरू से ही कच्छे प्यास खाते आ रहे है तो पेड, ब्रेस, फेफडे और प्रोस्टेट कैंसर का खत्रा भी कम रहता है यूरीन से जुड़ी बिमारी अभी कच्छा प्यास खाने से ठीक हो जाती है अनीमिया से बचाए कच्छा प्यास आपको अनीमिया से भी बचा सकता है प्यास को काटने से आँखों में आसु आने का कारण होता है उसमें पाया जाने वाला सेलफर जो नाप की जरी शरीर में एंटर करता है सेलफर में एक तेल पाया जाता है जो अनीमिया से आपके शरीर को बचाने में मदद करता है और अगर आप अनीमिया से पीडित हो गए हैं, तो उसे ठीक करने में सहायक साबित होता है जब आप प्यास को खाने में पगा कर खाते हैं, तो ये सलफर नश्ट हो जाता है इसलिए सलफर की प्रापती के लिए आप कच्छे प्यास ज़रूर खाएं कॉलिस्ट्रısıल कम करता है, अगर आपका कॉलिस्ट्रोल हमेशा ही बढ़ा हुआ रहता है और आप उसको कम करने में असमर्थ रहते हैं, तो आपको ज़रूरत है कच्छे प्यास खाने की कच्छे प्यास में अमीनो एसिड और मिथाइल सेलफाइट पाया चाता है ये सबी तत्व खराब कॉलेस्टरॉल को कम करते हैं और गुड कॉलेस्टरॉल को बढ़ाते हैं तो कच्चे प्यास खाने से आप कॉलेस्टरॉल बढ़ने की परिशानी से निजात पास अगेंगे दिल के लिए फायदे मंद High Blood pressure control करने में कच्छा प्यास बहुत ही मददगार साबित होता है ये बंद खोन की धमनयों को खोलने में मदद करता है जिस से आपको दिल की बिमारी होने का खत्रा काफी कम हो जाता है बहुत से लोग ये बात नहीं जानते कि pénास unit की दुलना में प्यास खाने वालों की सेहत जादा अच्छी रहती है साथ ही आपको ये भी मैं बता दूँ कि अगर आप diabetes के शेकार हैं तो कच्चे प्यास खाने से आपके शरीर में insulin पैदा होता है इसलिए कच्चा प्यास diabetes के रोगियों के लिए भी बहुत बड़ी आमाना चाता है तो कैसी लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो हमें comments में जरूर बताएं